हेलो गाइस, आपका स्वागत है एक नए वीडियो पर। इससे पीछे हमने वीडियो में पेमेंट वाउचर और रिसीप्ट वाउचर का वीडियो देखा था और आज उससे आगे का क्लास चलाऊंगा। तो आज हम लोग डिस्कस करेंगे कंट्रा वाउचर और जर्नल वाउचर। देखिए कंट्रा वाउचर होता क्या है। देखिए कंट्रा वाउचर का शॉर्टकट की होता है एफ फोर और इसका यूज कब करते हैं, यदि बैंक में पैसा जमा करना हो या बैंक से पैसा निकालना हो तो उस टाइम हम लोग कंट्रा वाउचर का यूज करते हैं। यदि आपको बैंक में पैसा जमा करना है या बैंक से पैसा निकालना है तो इसके लिए किसका यूज करेंगे हम लोग, तो कंट्रा वाउचर का यूज हम लोग करते हैं। ठीक है, तो कंट्रा वाउचर का शॉर्टकट की होता है एफ फोर। उसके बाद जब हम पैसा जमा करेंगे, यहाँ देखिए पैसा, यहाँ पे जब पैसा जमा करेंगे तो ऊपर क्या हो जाएगा, बैंक का नाम, नीचे क्या हो जाएगा, कैश। जब पैसा को हम लोग जमा करेंगे तो ऊपर होगा कैश और नीचे क्या, ऊपर होगा बैंक का नाम, नीचे क्या हो जाएगा, कैश। ऊपर किस में जमा कर रहे हैं, बैंक में जमा कर रहे हैं। क्या जमा कर रहे हैं, तो कैश जमा कर रहे हैं। ऐसे याद रखिएगा, किस में जमा कर रहे हैं तो बैंक में जमा कर रहे हैं। क्या जमा कर रहे हैं तो कैश जमा कर रहे हैं। तो ऐसे आप लोग याद रख सकते हैं। ठीक है, जब बैंक से बैंक से हम लोग पैसा क्या करेंगे, निकालेंगे। क्या निकाल रहे हैं, तो कैश निकाल रहे हैं। किससे निकाल रहे हैं, बैंक से निकाल रहे हैं। ऐसे याद रखिएगा। ठीक है, क्या निकाल रहे हैं, कैश निकाल रहे हैं। किससे निकाल रहे हैं, बैंक से निकाल रहे हैं। ठीक है, उसके बाद देखिए होता है जर्नल वाउचर। जर्नल वाउचर क्या होता है कि इसका यूज जर्नल एंट्री के लिए किया जाता है। जर्नल एंट्री क्या है, जैसे किसी वर्कर को सैलरी देना है वो जर्नल एंट्री है। किसी को रेंट देना है, जर्नल एंट्री है। ऑफिस के लिए कोई फ़ैन खरीद के लाया गया, जर्नल एंट्री है। ए सी खरीद के लाया गया, जर्नल एंट्री है। ऑफिस में कोई पार्टी हो गया, जर्नल एंट्री है। तो ये सब क्या होते हैं, जर्नल एंट्री होते हैं। जो अकाउंट से हट के जो भी हमारे एंट्री इसके अंदर होते हैं वो क्या होते हैं, हमारे जर्नल एंट्री होते हैं। ठीक है, तो हमारे ऐसे सैलरी पे कर रहे हैं, किसी को रेंट पे कर रहे हैं, ठीक है, कोई रिक्शा का रेंट पे कर रहे हैं, या और भी जो भी हमारे कंपनी से हट के जो भी हमारा खर्चा होता है वो हम लोग किससे करते हैं, जर्नल वाउचर के अंतर्गत ही हम लोग करते हैं। अब हम लोग क्या करते हैं, यहाँ सेलेक्ट कंपनी, जिस कंपनी में हम लोग रोज़ पढ़ते हैं उस कंपनी में हम लोग आ जाते हैं और ऑन tally ऑनलाइन क्लासेस पे आने के बाद हम लोग आज देखेंगे क्या, कंट्रा वाउचर और जर्नल वाउचर, ठीक है। क्लिक करते हैं अकाउंटिंग वाउचर में और देखिए कंट्रा वाउचर का मैंने बताया था शॉर्टकट की क्या होता है, एफ फोर, एफ फोर। जैसे ही एफ फोर यहाँ क्लिक करेंगे तो कंट्रा वाउचर आ जाएगा। ऊपर लेंगे बैंक, क्या करना है, जमा करना है। तो किस में जमा करना है, बैंक में जमा करना है। क्या जमा करना है, कैश जमा करना है। कितना जमा करना है, तो पाँच हज़ार, पचास हज़ार, ठीक है। यहाँ पे हम लोग जमा, वो माइनस में आ रहा है तो पचास हज़ार, तो एक हज़ार का पचास पचास नोट, तो पचास हज़ार आ गया। जैसे हम लोग बैंक में पैसा जमा करने जाते हैं ना, तो वो क्या करता है, जो हम लोग नोट देते हैं ना, तो हम लोग तो लगता है बस नोट दे दिए हैं, ऐसा नहीं होता। वो अपने लिखता है कि इसने इतने दस रुपये का इतना नोट दिया, पचास रुपये का इतना नोट दिया, सौ रुपये का इतना नोट दिया, तो टोटल जोड़ के कितना आया वो ऐसा देखते हैं वो लोग, ठीक है। एक्सेप्ट करा लेंगे। फिर से देखिए, ऊपर बैंक का नाम और नीचे कैश। क्या हो रहा है, जमा हो रहा है पैसा। किस में जमा हो रहा है, बैंक में जमा हो रहा है। क्या जमा हो रहा है, कैश जमा हो रहा है, ठीक है। कितना, अस्सी हज़ार रुपया जमा कर रहे हैं, ठीक है। ये हमने अस्सी हज़ार रुपया है, तो अब दस हज़ार का कितना नोट हो जाएगा, अस्सी नोट हो जाएगा, तो अस्सी हज़ार हो जाएगा। ऐसे हम लोग इसके अंदर कर सकते हैं, ठीक है। अब क्या होता है, जर्नल एंट्री। जर्नल एंट्री क्या होता है, इस हम लोग कहाँ करते हैं, जर्नल वाउचर। तो इसका शॉर्टकट क्या होता है, एफ फोर। क्या शॉर्टकट क्या होता है, एफ फोर शॉर्टकट की होता है, याद रखिएगा। एफ फोर जर्नल एंट्री का शॉर्टकट की होता है, जर्नल वाउचर का, और इसमें जर्नल एंट्री करते हैं, ठीक है। तो आते हैं यहाँ पे, क्लिक करते हैं एफ सेवन पे, और एफ सेवन क्लिक करेंगे तो यहाँ देखिए दे रहा है, ये सारे इसमें बने हुए हैं पहले से। तो देखिए इसमें होता क्या है कि जो हमारा कैश होता है वो हमेशा क्रेडिट में होता है, याद रखिएगा। जो हमारा कैश होता है वो क्या होता है, क्रेडिट में होता है, और अगला ऑटोमेटिक डेबिट में हो जाएगा। तो कैश हम ले लेते हैं क्रेडिट, यानी कि सैलरी पे कर रहे हैं, तो ऊपर दिखा रहा है क्या है, डेबिटर, तो यहाँ क्या हो जाएगा, सैलरी डेबिटर हो जाएगा। कितना, तो पाँच हज़ार रुपया, एक्सेप्ट। यहाँ ले लेंगे सी आर मतलब क्रेडिटर, कितना क्रेडिट होगा, तो क्रेडिट हो जाएगा हमारा कैश। कैश कभी भी क्या होता है, क्रेडिट में होता है, याद रखिएगा आप लोग, ये मत भूलिएगा, ये मेन रूल होता है, ठीक है। एक्सेप्ट। अब हमको देना है क्या, रेंट, तो यहाँ सेलेक्ट करेंगे रेंट, ठीक है, और यहाँ रेंट कितना देना है, दो सौ रुपया। एंटर करते हैं। किसमें देना है, कैश। क्यों, कैश कभी भी क्या होगा, क्रेडिट में, कैश क्रेडिट में, कैश क्रेडिट में, याद रखिएगा, ठीक है। यहाँ क्लिक करेंगे, कैश ये क्रेडिट में होगा, यहाँ एक्सेप्ट करा लेते हैं। यहाँ लिख देंगे, लिखना है तो गुड्स रेंट पे बाई, जिसके लिए भी रेंट पे गया उसका नाम आगे हम लोग लिख सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे एंट्री कर लेंगे। एक बार और शॉर्ट में देखते हैं दोनों एंट्री को। कंट्रा वाउचर में जब पैसा जमा करना है तो हम लोग क्या करेंगे, तो ऊपर ले लेंगे बैंक का नाम, ठीक है, निकालना है तो ऊपर बैंक का नाम और नीचे ले लेंगे कैश और यहाँ अमाउंट दे देंगे, ठीक है।
तो ये क्या हो रहा है, पैसा हमारा निकल नहीं रहा, सॉरी जमा हो रहा है। कितना अमाउंट दिए हम लोग, बीस हज़ार, तो ये बीस नोट एक्सेप्ट। जमा करना है, क्या जमा कर रहे हैं, तो कैश जमा कर रहे हैं। किसमें जमा कर रहे हैं, बैंक में जमा कर रहे हैं पचास हज़ार। तो ऐसे इसका एंट्री आप लोग कर सकते हैं। I hope ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। और ऐसे ही रोज़ रोज़ नौ बजे, साढ़े नौ बजे, दस बजे के लमसम मैं वीडियो अपलोड करता हूँ। तो इसमें आप लोग मेहनत कीजिए और जो भी आप लोगों को समझ में नहीं आ रहा है पर्सनल कमेंट आप लोग वीडियो में कर सकते हैं, मैं इस पर भी आप लोगों को वीडियो बनाने का कोशिश करूँगा। तो अब मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा।